निटानी मिट्टी का क्लेपोट है मतलब मिलतानी मिट्टी को गूंद कर इसको बनाया हुआ है डिजाइन देकर और उसको भट्टी में पकाया हुआ है बिल्कुल रेड रोस्टड है क्रंची है और यह है कि यह बहुत ही हलका बनता है ये देखें कितना ये लाल देख रहें कितना लाल कलर का है तो ये बिल्कुल रेड रोस्टेड है बहुत क्रंची और बहुत अरदी इसका फ्लेवर बहुत ही टेस्टी है बहुत ही यमी है और इसको मुझे बहुत अच्छा रेवियू आ रहा है हर जगे से तो सब बो टेस्टी मतलब उनको बहुत ज़्यादा पसंदा रहा है और इसका प्राइस थोड़ा वन केजी का 350 है इंक्लूडिंग सीपिंग तो आप सोचों कि इसका दाम इतना ज़्यादा क्यों है क्यों कि हम मुलतानी मट्टी खरीद के लिए के आते हैं उसका चार्जेस अलग फिर व विलतानी मिट्टी काई एक लिए त्यार होता है और इसके बाद में ये तो बिल्कुल नोन ग्रीटी है बहुत ही यमी है और बहुत ज़्यादा यमी है तो आप इसको खा सकते हो आफ़कॉर्स खाते हैं मैं भी खुद खाती हूँ तो ये बहुत हैं लेकिन लेकिन और तो आप उसको और करें क्योंकि स्टॉक इसका खतम हो रहा है कि काफी ज्यादा इसका शेल आट हो गया मेरा तो इसको आप ज्यादा था बंद एक्सपेंसिव बोलके इसको आप कि ले सकते तो हफ किलो में ऐसा नहीं है जितना कोलकता क्लेप पॉट आएगा उसका मतलब ये डेड पीस okay यह जितना हेवी होता है नुद इसके मुकाबले यह नहीं होता है ठीकर तो मतलब यह आपका Eph kilo में भी Jen 10 से 12 पीस आ जाएगा अराम से I am стран सॉ 12 पीस 13 पीस ऐ जाएगा अराम से छिक Kings packing विद packing बूर रही हूँ मैं न तो यह आप ले सकते ओर आमसे वह ज़ी होगग शाहव उनकेजी थ्रीफिटी हाफ किलो 180 आप इसका ओडर ले सकते हो फ्रेंड ओडर दे सकते हो सॉरी तो आडर फ्रेंड यमी और यह कोलकटाकले पॉट यह नॉन्स्मोकी वाला है नॉन्स्मोकी कभी क्विश्टॉक अवेलेबल है स्मोकी बाला स्टॉक मैंने आपको दिखाया ही है तो ओर्डर करें फ्रेंट यमी स्टॉक ओके ठेक क्यार बाबाई लव यू